आप देख रहे हैं बिहार के दिश्टर कुरांती के पाइनियर और न्यूज बिहार के यूट्यूब चैनल भारत लाइव टीवी सुप्रीम कोट की तरफ से अयोध्या में विवादित भूमी मामले को कोट के बाहर सुल जाने के लिए बनायेगे मदस्ता पैनल ने गुरुवार को अपनी रिपोर्ट सिल बंदली फापे में कोट को सौप दी है सुप्रीम कोट के रिकायर जज एफ आई आई कलिफुला की अध्यक्षता में तीन सदस्य इस पैनल को 15 अगस तक रिपोर्ट देने को कहा गया था हाला कि कोट की तरफ से मदस्ता पैनल को यह कहा गया था कि वे जल से जल इस पर रिपोर्ट फाइल करें इस साल मार्च में 5-10 सुप्रीम कोट के जजों की बेंच ने कोट के बाहर मदस्ता की एक कोशिस का फैसला किया था हाला कि उत्तरपरदेश सरकार ने सुरुवात में इसका विरोध किया था लेकिन मुस्लिम पक्स ने इसका स्वागत किया था आपको बताते कि सुप्रीम कोट इलाहाबाद हाई कोट के 12-12 के उस फैसले के खिलाब दायर्याचिका पर सुनवाई कर रही थी जिसमें 2.77 एकर भूमी को निर मोहिया खाड़ा, सुनी सेंटरल वक्ट बोड और राम लला के बीच बाटने का आदेश दिया था चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अध्यक्सता में सुक्रवार को पांसदसिय बेंच इस पर आगे के कदम के बारे में फैसला कर सकती है इस समवेधानिक बेंच में जस्टिस स.A. बोबडे, डिवाई, चंदरचूड, असोक बूसन और अब्दूल नजीर सामिल है जजो ने इससे पहले यह संकेत दिया था कि अगर मेंदस्ता की कोशिस विफल होती है तो समवेधानिक पीट के समख्ष दायर अपील पर सुनवाई जारी होगी और यही ओजना बनाई गई है आपको बता दे कि अब इस मामले में रोजाना सुनवाई होगी यानि कि तोरित तोर पर इसका अब निस्पादन किया जाएगा ऐसे में उमीद बन रही है कि आने वाले वक्त में भले ही मदस्ता कमीटी ने कोई बीच का रास्ता नहीं निकाला मगर कोट अपना फैसला आपको प्राप्त हो जाएंगी